Hello dear learners, PG is here and welcome see you in PG Pointer. तो देखो, हम आपको बता दें, जो बच्चा हमारे पास जिसका भी paper psychological perspective of education है, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर मैं स्पेशली csjmu की बात करूं तो उन लोगों के लिए विशेष सूचना ये है कि आप लोगों के में ये D B Ed first semester का पेपर थ्री है, जिसका मोड क्या रहने वाला है, सब्जेक्टिव रहने वाला है। इतनी जानकारी तो आप सभी को पता है, ठीक है। अब मैम पढ़ें कहाँ से, तो सबसे बड़ी दिक्कत तो ये हम आपकी दूर कर दे रहे हैं कि पढ़ने के लिए आपको मात्र क्या करना है भैया, रोज शाम को आना है। कितने बजे? सवा सात बजे आपकी क्लास शुरू हो जाती है पेपर थ्री की शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य की डेली, जिसको मैं थ्योरेटिकली पढ़ा रही हूँ। क्या कर रही हूँ? थ्योरेटिकली पढ़ा रही हूँ। सारे आपके टॉपिक्स वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम रोज डेली यूट्यूब पे क्लास चल रही है, कहीं कुछ नहीं आपको लेने की आवश्यकता है, आराम से आप उसको पढ़ सकते हैं। इन क्लासेस को पढ़ करके नोट्स बनाने से बेहतर, क्योंकि नोट्स बनाने में होती है वेस्टिंग ऑफ टाइम। अब इस बार क्या है, आपको CTET भी देना है, CTET के लिए आप अपीयरिंग मतलब बच्चे माने गए हैं, मानने तो कुछ बच्चों ने नहीं, बहुत से बच्चों ने फॉर्म भरा भी है। तो आप बजाय बीएड के नोट्स बनाने के बजाय अगर मैं उनको आप आपको एक जगह कंपाइल करके दे दूं तो इट्स बेटर है ना। अब हम क्या आपको बता देते हैं कि जैसे आप देख रहे हैं कि आपके सामने ये चार यूनिट हैं जो आपके एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग सिलेबस में है। इस नोट्स के अंतर्गत हम आपको क्या-क्या देंगे पहले तो आप ये समझ लो। इस नोट्स के अंतर्गत हम आपको पूरी HAND WRITTEN NOTES देंगे एक तो। दूसरी बात, यूनिट के जो अंत में भाई एक यूनिट है उससे कौन सा शॉर्ट बन सकता है और कौन सा लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है ये देंगे। हम्म, तो अभी हम आपको एक एक PDF भी दिखाएंगे, there is no need to take tension. पूरा वीडियो देखिएगा, फिर अंत में एक सूचना सुनिएगा बहुत बड़ी। फाइव ईयर के पुराने मॉडल पेपर देंगे, मतलब प्रीवियस ईयर पेपर देंगे, मॉडल पेपर आपको देंगे प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद में ये तो HAND WRITTEN NOTES थे भाई, HAND WRITTEN NOTES में तो आदमी वो चीज़ें लिखता है ना जो इंपॉर्टेंट होती है। कंप्लीट थ्योरी भी देंगे कि नहीं आप पूरा भी पढ़ लो, कंप्लीट थ्योरी भी UNITWISE देंगे और वन लीनियर पॉइंट्स भी देंगे। मतलब कुल मिलाकर के कहने का आशय ये है कि ऐसा कोई भी प्रश्न नहीं होगा, ये मेरी वारंटी है। यहाँ पर बैठ के मैं आ, मतलब एक तरीके से कहना ये बहुत बड़ी बात होती है। ये एक टीचर तभी कह सकता है जब उसको अपने कंटेंट पे पूरा भरोसा हो, है ना। ऐसे कोई आदमी नहीं कहता। ये मेरी वारंटी है कि सौ परसेंट क्वेश्चन यहीं से फंसेगा, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा। ये जो UNITWISE क्वेश्चंस दिख रहे हैं आपको, इससे बाहर आपका एक प्रश्न भी पेपर में, मतलब कहने का आशय ये है कि नहीं आएगा। भाई हो सकता है कि हमने वहां पर लिखा हो कि फलानी चीज़ को स्पष्ट कीजिए, वो लोग लिख दे कि इस चीज़ को पर-, परिभाषित कीजिए, बस इतना अंतर हो सकता है, शब्दों का अंतर हो सकता है, लेकिन टॉपिक्स का डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। अब ज़रा सबसे पहले एक एक करके मैं आपको सारी PDF दिखाऊंगी। सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं UNITWISE जो थ्योरी की PDF है वो। तो देखो भाई, जैसे यूनिट टू है आपकी, कौन सी भैया यूनिट टू है? तो यूनिट टू है आपकी अधिगम एवं अभिप्रेरणा, ये आपकी क्या है? यूनिट टू है। यूनिट वन थ्री फोर हम नहीं दिखाएंगे आपको, यूनिट टू दिखा देना ताकि आप अंदाजा लगा दो। यूनिट टू में आपको जैसे दिख रहा है अधिगम एवं अवधारणा वाला या अभिप्रेरणा वाला टॉपिक है, तो इससे संबंधित जो भी नोट्स है, देखिए अधिगम की प्रकृति क्या होनी चाहिए, उदाहरण क्या होनी चाहिए, अधिगम से संबंधित सभी परिभाषाएं क्या होनी चाहिए, अधिगम परिपक्वता का विकास क्या होना चाहिए, है ना, और अधिगम और परिपक्वता में क्या अंतर होता है। तो ये जहाँ से आपके जैसे क्वेश्चंस बनते हैं। अब जैसे हमने आपको पढ़ाया था ना अधिगम सीखने के नियम में मुख्य नियम कौन कौन से होते हैं, तो तीन तत्परता का अभ्यास का और प्रभाव का नियम, गौड़ नियम के अंतर्गत हमने आपको पांच नियम बताए थे, वो आप देख सकते हैं, है ना। फिर सीखने के मुख्य नियम को जो अपने शब्दों में यहाँ पर परिभाषित किया गया है, ये कोई वो लैंग्वेज नहीं है जो आपको समझना है, ठीक। इसी तरीके से आप देख सकते हैं ये आपकी पूरी, ये आपकी यहाँ से जैसे प्रयत्न और भूल का सिद्धांत जो है वो क्या है, है ना, कंप्लीट पूरी थ्योरी ये पिंजड़े में जो आपका अभी आपने नहीं पढ़ा है, ये मैं अभी यूट्यूब पे कवर करूँगी, जो प्रयत्न और भूल का सिद्धांत है ये हम सब आपको अभी पढ़ाएंगे, अभी आपने कवर नहीं हुआ है, ठीक। तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, हम्म, इसी तरीके से आपकी unit one, unit two, unit three, unit four आपको मिलेगी। जैसे पावलोव का जो सिद्धांत है ना, अभी ये भी हमें आपको करवाना है, है ना, तो ये, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से, ठीक। अब देखिएगा नेक्स्ट बात आती है कि मैम HAND WRITTEN NOTES दिखाइए, तो देखिए ये है आपके HAND WRITTEN NOTES। अभी प्रेरणा क्या है, है ना, मतलब HAND WRITTEN NOTES just like कि आप क्या क्या हेडिंग्स बना सकते हैं, जैसे कि अभि अभिप्रेरणा व्यक्ति की आंतरिक अवस्था है, अभिप्रेरणा आवश्यकता से प्रारंभ होती है, है ना, अभिप्रेरणा की गति प्रत्येक व्यक्ति में अलग अलग होती है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप अभिप्रेरणा के नोट्स हो गए आपके, है ना। और <clears throat> उसके बाद में जन्मजात प्रेरक क्या होते हैं ये आप देख जी देख सकते हैं ना, गैरेट के अनुसार प्रेरकों का क्या वर्गीकरण है। मतलब जैसे आप पूरी थ्योरी जब आप पढ़ लेते हैं तो एक समय ऐसा आता है कि पेपर टाइम पे लगता है कि कुछ छोटा छोटा सा पढ़ लें, शॉर्ट नोट्स में पढ़ लें, तो ये वो चीज़ है आपके सामने। देखो कंप्लीट थ्योरी तो अलग है, लेकिन अब देख सकते हैं जैसे आप समायोजन वाला टॉपिक, तो ये थ्यो देखो कंप्लीट थ्योरी अलग है और नोट्स वाली PDF अलग है। ये आपके HAND WRITTEN NOTES हैं जो अब हम आपको दिखा रहे हैं ना, बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया गया है, है ना, बहुत अच्छे से। There is no need to take tension, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं ना, जहाँ पर इंपॉर्टेंट है वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट लिखा मिलेगा। उसके बाद में देखो ज़रा, अब उसके बाद में ये जो वन लीनियर क्वेश्चन है मैम, ये क्या है, ये देखिए वन लीनियर क्वेश्चंस, जैसे कि विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है, तो सिगमंड फ्रायड। तूफान की अवस्था किसे कहा गया, किशोरावस्था को, तो ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था जिनके खैर MCQs थे, लेकिन हमने फिर भी लगा दिया है। जैसे मान लो आपको पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हैं, है ना। और अब आती है आपकी one of the most important PDF जिससे क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाना है। ये रही आपकी B Ed first semester NEP 2020 के अकॉर्डिंग PDF, जहां यही बस है कि जिससे कुछ नहीं होना है। सबसे पहले देखो इसमें किया क्या गया है। इस PDF के अंतर्गत आपको यूनिट वन के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, यूनिट टू के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, यूनिट थ्री के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे और यूनिट फोर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे।
याद रखिएगा, यूनिट वन में शॉर्ट मिलेगा, फिर लॉन्ग क्वेश्चन मिलेगा, फिर यूनिट टू का शॉर्ट, फिर लॉन्ग क्वेश्चन मिलेगा। इसी तरीके से यूनिट थ्री और यूनिट फोर में आपको मिलेगा। इस यही हमारा, यही जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं PDF, यहीं से हमारी गारंटी है कि सौ परसेंट आप फेल नहीं होंगे। इवन अगर आप, जैसे अभी हम आपको आखिरी में बताएंगे कि सिर्फ PDF लेनी नहीं है, पढ़ना कैसे है इसको, वो अगर आप फॉलो कर लेते हैं ना तो it's my guarantee कि अगर आप सब कुछ बहुत अच्छे से लिख के आप आ रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपका परसेंटेज कहीं नहीं जाएगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आ सकता। मैम दिखाइए PDF जरा, हमने कहा देखो, हमने कहा जैसे आपकी ये यूनिट वन है, शिक्षा मनोविज्ञान एवं मानव विकास की, ये भैया हैंड रिटन है, ये नहीं कि कहीं से उठा करके भी दे, इसमें रातों की मेहनत लगी है। लघु उत्तरीय प्रश्न है तो कौन, जैसे शिक्षा मनोविज्ञान की अवधारणा स्पष्ट करिए, शिक्षा मनोविज्ञान के महत्व की संक्षिप्त विवेचना कीजिए, शिक्षा मनोविज्ञान के प्रयोगात्मक विधि की विशेषताएं बताइए। ये आप देख पा रहे हैं, इस तरीके के लघु क्वेश्चंस उत्तरीय मिलेंगे लगभग आपको पंद्रह। उसके बाद में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखिए आप कि शिक्षा मनोविज्ञान से आप क्या समझते हो, उसकी प्रकृति एवं क्षेत्र के संबंध में अपने विचारों को व्यक्त कीजिए। इसी तरीके से इसी का आप देख पा रहे हैं ये पूरे क्वेश्चंस है ना। इसी तरीके से आपको जीन पियाजे और वाइगोत्स्की के सिद्धांत में क्या अंतर है ये स्पष्ट करो, जेडपीडी वही संभावित समीपस्थ विकास, मतलब यूनिट वन आप हमारे साथ जैसे यूट्यूब पे हमने आपको पढ़ा दिया है पूरा, तो यूनिट वन से अब भाई मैम पढ़ा तो आपने दिया ही है पूरी यूनिट वन, हम लोगों की यूनिट टू शुरू भी हो गई है, तो यूनिट वन से बनने वाले आपके पेपर में जो शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन है ना, वो जो हमने इस नोट्स में दे रखा है इससे बाहर नहीं जाएंगे, it's my responsibility, ठीक, ये हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं। उसके बाद में इसी तरीके से आपको unit two, unit three, unit four के क्वेश्चन पे इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। क्या क्या भैया, लघु उत्तरीय प्रश्न और, और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। उसके बाद में अगर हम बात करें तो आपको अब हम क्या देने जा रहे हैं, प्रीवियस ईयर पेपर। क्या देंगे, प्रीवियस ईयर। मैम कैसे होगा, हमने कहा इसी PDF को स्क्रॉल करते हैं, देखो कहने का आशय ये कि आपको भटकना नहीं पड़ेगा, सब कुछ एक ही जगह पे मिल जाएगा। जैसे कि ये दो हज़ार सोलह का पेपर हो गया, ठीक, उसके बाद में जैसे कि आप देख पाएंगे इसी के जस्ट नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे ये देखो दो हज़ार सत्रह का पेपर हो गया। सबसे अंत में हम आपको एक बहुत अल्टीमेट चीज़ देंगे जो है आपका क्या भैया, मॉडल पेपर। ये आप देख पा रहे हैं, <clears throat> ये है आपका मॉडल पेपर जिसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा दो हज़ार बाईस के लिए, मतलब एक मॉडल पेपर भी हमने तैयार कर दिया आपके लिए। इसी तरीके से आपके पास सब कुछ हमने आपको दिखा दिया। हम्म, अब देखिए ज़रा क्या क्या हमने आपको दिखा दिया। HAND WRITTEN NOTES आपने देख लिया, UNITWISE QUESTIONS आपने देख लिया, 5 ईयर क्वेश्चंस दिखा दिया, मॉडल पेपर भी दिखा दिया, UNITWISE THEORY भी दिखा दी, वन लीनियर पॉइंट्स भी दिखा दिया, सारी PDF हमने आपको दिखा दी है, ठीक। लेकिन मैम ये PDF कोर्स मिलेगा कहाँ से, इसको मिलने के लिए तो अब बात समझो, सबसे पहले आपको करना क्या है, दोनों बातें समझिएगा, सिर्फ PDF लेना ही नहीं है, इसको पढ़ना कैसे है ये और समझो। बच्चे ले लेते हैं फिर वो पढ़ते नहीं है, बस ये बहुत गलत हो जाता है। तो पहली बात तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर आपके फ़ोन में, जहाँ से आप सारे अपने फ़ोन में ऐप ऐप गेम एम इंस्टॉल करते हैं, प्ले स्टोर पे जाना है, PG Point यही चैनल का नाम सर्च कर देना है। PG Point सर्च करके इसको ऐप मिल जाएगा, इसको इंस्टॉल कर लेना है। इसमें अपनी आईडी बना लेना, नंबर मांगेगा, रेफरल कोड मांगेगा, तो रेफरल कोड में आप क्या डालेंगे, PG Point डालिएगा, ठीक। इतना डालने के बाद में आपकी आईडी बन जाएगी। वहाँ पर आपको क्या दिखेगा, एक दिखेगा नोट्स, एक दिखेगा कोर्सेज होम स्क्रीन पे। तो कोर्सेज पे जाइएगा, एक में दिखेगा फ्री, एक में दिखेगा पेड। तो पेड कोर्सेज में जाइएगा, पेड कोर्सेज में जाकर के वहीं पे पेमेंट हो जाएगा और आपको ये PDF ले लेनी है। मान लो मैम PDF ले लिया, मैम नहीं खुल रही, हमारा तो रुपया चले जाएगा। हमने कहा ऐसे कैसे बर्बाद हो जाएगा आपका पैसा, अभी तो पीजी मैम आपकी जिंदा बैठी हैं। उसके लिए मान लो आपका पेमेंट हो गया और PDF नहीं खुली, कभी कदार ये हो जाता है नेटवर्क नेटवर्क के पीछे, तो बहुत रेयरली, तो उसके लिए हम आपको अपनी जीमेल दे दे रहे हैं। मेरी जीमेल आईडी है P G point hundred at the rate Gmail dot com, है ना। तो आप हमको इस पर क्या करेंगे, इस पर अपना नाम, ठीक, अपना मोबाइल नंबर और क्या चीज़, अपना जो आपने कोर्स लिया है उस कोर्स का नाम, जैसे मैं मनोवैज्ञानिक लिया है फर्स्ट सेमेस्टर, इतना लिख करके अपना मेल कर देंगे, टीम आपसे कांटेक्ट कर लेगी। या जो बच्चे इंस्टाग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो वो PG Point ऑफिशियल मेरा इंस्टाग्राम है, आप हमें ये मैसेज वहाँ पर भी कर सकते हैं, ठीक। नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम पे हमको मैसेज कर सकते हैं, ठीक। या इतनी जानकारी आपको हमें, चाहे मेल तो सबको ही करता है, मेल कर सकता है और PG Point ऑफिशियल इंस्टाग्राम पे जानकारी दे सकता है कि मैम ऐसा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। दूसरी चीज़ कि मैम PDF लेने के बाद में पढ़ेंगे कैसे, क्योंकि आपने PDF में देखा होगा मैंने सारे क्वेश्चंस दिए हैं, तो अब आपको क्या करना है, जैसे नोट्स बनाते हो ना आप, कहते हो मैम नोट्स बना ले, हमने कहा नोट्स नहीं बनाना है, आप सिर्फ एक रजिस्टर ले लीजिएगा। क्या कहा मैंने, रजिस्टर ले लीजिएगा। मैम उसका क्या होगा, हमने कहा मोटा वाला रजिस्टर लीजिएगा, ले लिया मैम। हमने कहा उस पर डालिएगा यूनिट वन, क्या डालेंगे हेडिंग, यूनिट वन। केवल जो लॉन्ग आंसर, शॉर्ट की बात नहीं कर रही मैं, केवल जो लॉन्ग आंसर है ना सिर्फ उसकी प्रैक्टिस कर डालो। उससे होगा क्या, एक तो आपकी राइटिंग की स्पीड बनेगी, क्या बनेगी, राइटिंग की यानी लिखने की स्पीड बनेगी, वरना बहुत बच्चों का तो एक लॉन्ग आंसर छूट ही जाता है पेपर में। राइटिंग स्पीड बनेगी और दूसरी चीज़ ये है कि प्रैक्टिस होगी। जैसे मान लो यूनिट वन डाल दिया, अब यूनिट वन में हमने जैसे दस लॉन्ग क्वेश्चन दिए, कितने दस लॉन्ग क्वेश्चन दिए, दो लॉन्ग क्वेश्चन आपको एक दिन में लिखना है, कितने, दो लॉन्ग क्वेश्चन आपको एक दिन में लिखना है। मैम लिखेंगे कहाँ से, हमने कहा क्वेश्चन देखा PDF से, उसको अपनी रफ में उतारा और आंसर भी आपको क्या करना है, देख के ही लिखना है। क्या मैम, हमने कहा हाँ देख के ही लिख लेना आप, उसी PDF से देख के लिख लेना आंसर, ठीक। तो उससे होगा क्या कि आपकी लिखने की प्रैक्टिस हो जाएगी। मैम देख के लिखेंगे तो याद कैसे होगा, हमने कहा यही तो स्ट्रेटजी है, जब आप देख के लिखोगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि इसमें हम यहाँ पर अपने शब्द ऐसे जोड़ सकते हैं, ये कर सकते हैं। तो क्या करना है आपको, अब इससे होगा क्या कि भाई चार यूनिट है, मानिएगा चार यूनिट है, एक यूनिट में हम ऑन एन एवरेज दस लॉन्ग क्वेश्चन भी मान लें तो चार में कितने हो जाएंगे भैया, चालीस हो जाएंगे। एक दिन में अगर आप दो लॉन्ग क्वेश्चन लिखने की प्रैक्टिस कर लोगे, ठीक, तो लगभग बीस दिन में आपका शिक्षा मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य कंप्लीट हो जाएगा, राइटिंग स्पीड बन जाएगी मात्र बीस दिन में। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। करना क्या है, इस PDF कोर्स को आपको जा कर के ले लेना है, ठीक है। और क्या मैं आपको बता दूं कि अगर आप आज के ज़माने में खुद से भी पेन कॉपी ले करके नोट्स बनाने बैठोगे ना, समय का तो मैं कोई मूल्य ही नहीं है, बट अगर एक अच्छी कॉपी भी लेने जाओगे वाइट पेज की तो वो भी आपको कम से कम पचास से साठ रुपए से नीचे नहीं मिलेगी। मान लो साठ रुपए की मिल रही, भैया पेन लेने जाओगे, पेन मान लिया आप बढ़िया खरीद के लाए तीस रुपए के, ठीक। उसके बाद में क्या करोगे, पेन के बाद में मैम ब्लैक स्केच भी तो लाएंगे, हमने कहा ठीक चलो दस रुपये उसको जोड़ लो। उसके बाद में मैम हम स्केल भी लाएंगे, हम पाँच रुपये उसके जोड़ लो, कितने हो गए कुल मिला के सौ, एक सौ पाँच रुपये हो गए। तो हमको इससे मतलब नहीं, हम आपको सिर्फ ऑन एन एवरेज एक बात बता रहे हैं कि अगर आप खुद से नोट्स बनाओगे तो इतना खर्चा आएगा। मात्र निन्यानबे रुपये की ये PDF है। कितने रुपए की, जो हम अभी आपको पूरी PDF दिखाएं, मात्र निन्यानबे रुपये की। इसका पेमेंट कर सकते हैं आप वहीं पे और ले सकते हैं। मान लो कि आपके पास कोई पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं है तो मैम हम क्या करें, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो उसके लिए आप हमको फिर PG Point ऑफिशियल पे मैसेज करिएगा इंस्टाग्राम पे, है ना। जब मैं मैसेज देखूंगी तो आपको रिप्लाई कर दूंगी, ठीक। ये थी एक छोटी सी जानकारी। उनके लिए दूसरा तरीका है, उनकी टीम से बात करवा करके साइबर कैफे से पेमेंट करवा देंगे, ठीक। देखो निन्यानबे रुपये it's not a big task. अगर आप कॉलेज नहीं जा, सुनो मेरी बात, अगर आप कॉलेज नहीं जा रहे हैं तो ये आप कुछ ना करो, पता है क्या करो, सिर्फ यूट्यूब वाली क्लासेस देख लो जो इस समय हम करवा रहे हैं, यूट्यूब वाली फ्री क्लासेस देख लो और ये वाला PDF कोर्स ले लो, है ना। भाई हमारा मानना है कि अगर आप अपना डेढ़ लाख रुपए लगभग खर्च कर सकते हो किसमें, बीएड का कोर्स करने में, तो क-, एक अच्छे से परसेंटेज लाने के लिए आप केवल निन्यानबे रुपये नहीं खर्च कर सकते, तो करिएगा। हम्म, और अगर मन है तो आप ये PDF ले सकते हैं। फिलहाल अभी हमने आपकी पेपर थ्री की PDF लॉन्च कर दी है। पेपर वन और पेपर टू की PDF लॉन्च करने में अभी, अभी फिफ्टीन डेज नियर अबाउट लग जाएंगे, तो पहले आप इनको ले लीजिए, तब तक आप इनका रिवीजन करिए। पेपर वन और पेपर टू की PDF भी ऐसे ही हम लॉन्च करेंगे। हमारा मतलब है देर से चाहे लॉन्च हो PDF, लेकिन कंप्लीट PDF लॉन्च करेंगे। ऐसा नहीं है कि आपके साथ धोखाधड़ी कर दें, ऐसा नहीं है कि हम आपको उल्लू बना दें, है ना। तो पेपर वन और पेपर टू भी इसी तरीके से लॉन्च करेंगे, बहुत अच्छे सिस्टम से। तो पे-, फिलहाल आप पेपर थ्री की ये PDF ले लीजिए और अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये वाला जो पेपर है it's a really tough paper, है ना। तो ये आपकी चार यूनिट्स की सब कुछ हमने आपको जानकारी दे दी है। फिर भी अगर आपका कोई मान लो कि नहीं मैम हमारा ये डाउट है, तो आप आज की इस वीडियो में हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आपका वो डाउट भी दूर करेंगे। और दूसरी चीज़ है कि कोई देखो कोई प्रेशर नहीं है। क्या केवल यूट्यूब से पढ़ के मैम पास हुआ जा सकता है? हाँ बिल्कुल हुआ जा सकता है, है ना। कोई मेरा बिल्कुल प्रेशर नहीं है। आपका मन हो तो आप ले लो, नहीं मन है तो ना लो। It's not a big pressure to you, it's only up to you कि क्या करें क्या नहीं। जो बच्चे कहते हैं ना कि मैम हमें चाहिए, हमें समय बचाना है, हमको HAND WRITTEN NOTES चाहिए, तो हमने आपको दे दिया है। आपका मन है तो लो, नहीं मन है तो कोई बात नहीं है। बाकी रोज़ क्लासेस आपकी हो रही है, सिर्फ उनको पढ़ के भी पास हुआ जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टेलीग्राम चैनल, हमारा टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है भैया? PG Point है, आप हमसे वहाँ से जुड़ सकते हैं, ठीक है। और इंस्टाग्राम हमने आपको बता ही दिया है, PG Point ऑफिशियल के नाम से। ये थी एक छोटी सी जानकारी, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। और हाँ, जो बच्चे PDF ले लें वो कमेंट सेक्शन में अपना वो ज़रूर दिखाएं कि हाँ मैम PDF सच में बहुत अच्छी है, है ना। ऐसा करके जो भी आपका रिव्यू हो वो ज़रूर दें। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। और हाँ, एक ज़रूरी बात तो मैं बताना ही भूल गई आपको, वो ये कि PDF आपकी जो है वो सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे ही रहेगी, एप्लीकेशन पे ही रहेगी, डाउनलोडेबल नहीं है। डाउन मतलब आप ये नहीं सोचो कि हम उसको फॉरवर्ड कर दें लोगों को, ये वो, ये सब चीज़ें नहीं पॉसिबल हैं, ठीक।
तो हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, love you all, love you my dear class. और अपना ध्यान रखिएगा, साथ में रोज़ क्लास ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा शाम को सात बजे, ठीक।